अब हम डिसकेस करेंगे कि आपके जो टी डेल्टाइस एक्वेशन्स हैं वो क्या होती हैं आप किस तरीके से टी डेल्टाइस एक्वेशन को डिर्यव कर सकते हों और टी डेल्टाइस सेट्वेशन का जो हमें क्यों पर हम को हम यहां पर discuss करें तो सबसे पहले जो टी डेल्टाइस एक्वेशन हैं उनको डिलाइव करेंगे हम यहां पर है तो यहां पर सबसे important point है कि टी डेल्टाइस एक्वेशन का हमें जरूरत क्यों पड़ता है तो टील डेल्टाइस जो है अगर हमें किसी thermodynamic system के लिए अगर हमें equation of state दिया गया हो किसी system का और जो heat capacities है at constant pressure and constant volume अगर वो हमें दी गई हो दैन उस case में हम जो entropy change है उसको relate कर सकते हैं direct measurable quantity से okay so एक तो यहां पर यूज जाता है कि आपका entropy आप find out कर सकते हो किसी भी problem के लिए जब आपके जो direct measurable quantities है उनकी helps एक तो यह यहां पर यूज हो जाता है और अगर आप दूसरा अगर इसका यूज चेक करो okay so T delta S जो है वो आपका heat exchange होता है किसी भी reversible process में it means जो आपका reversible process में जो जो आपका amount होगा heat exchange का वो आप find out कर सकते हो या फिर बोल सकते हो आपकी जो heat exchange है आप उसको relate कर सकते हो direct measurable quantities से okay so यहां पर यह important यहां पर point है T delta S equations को वैसे हम जो TDS आपको पहले equations हमने derive किया I think जहां पर आपने जो entropy change है वो find out किया किसी भी gases system के लिए okay so वहां पर भी हमने TDS equations निकाली थी बट वहां की जो equations है और equation में हलका सा थोड़ा फरक हो सकता है okay but वहां पर भी हम पहले भी derive कर चुके हैं आपकी T delta S equations है हमको okay but वहां पर हमने उनको specify नहीं किया था okay so अब यहां पर देखिए अब हमें पता है कि आपका जो entropy है एस और variable अगर हम चेक करें तो हमारे पास आये थे entropy, volume, temperature and pressure अब हमें entropy तो निकालना है because चार independent variable निकल के आये थे किसी भी thermodynamic system में और चेक किया कि आपका जो you can say internal energy है वो एक independent variable नहीं है यह चार independent variable है तो यहां से तीन variables आये हमारे पास या तो V हो सकता है T हो सकता है या फिर P हो सकता है और हमें पता है कि entropy को आप कुछ इस तरीके से रिपरजान कर सकते हो कोई भी दो variable इन तीनों में से आप निकाल के आप जो entropy है वो find out कर सकते हो ओके यहां पर temperature से multiply करके यह आपका TDS निकल जाएगा ऐसे करके कुछ यह तो चलो अलग बात है यहां पर एक important point है कि V T और पी में अगर टू टू के combination अगर मैं बनाऊं तो यहां से आप कुछ इस तरीके से कह सकते हो तो 3C2 is equal to यहां पर देखे 3 factorial divided by 1 factorial और यहां पर आपका 2 factorial तो यहां से आपका डिरेक्ट राजाता है 3 into 2 divided by 2 तो यह आपके 3 relation आजाते हैं यहां से उसी तरीके से अगर आप इस तरीके से चेक करना चाहते हो कि यहां से अगर आप चेक करो तो PV एक relation पी यहां पर यह relation और य यह relation बन सकता है तो तीन relation हमारे पास बन सकते हैं तीनों variable से ओके सो यह हमारे पास एक important point है सो यहां से हमें तीन equations मिलेंगे तो इटमींस हमारे पास 3 TDS या टी डेल्टा सीक्वेशन होंगी ओके सो वन वाई वन हम डेराइव करेंगे जो एक्वेशन से हमको ओके सबसे पहले start करते हैं आपके आपके अजूम करते हैं कि फॉर्स्ट टी डियस इक्वेशन आजूम करते हैं कि आपका जो entropy है वो एक function है आपका temperature और वोल्यूम का ओके सो यहां से हम क्या कह सकते हैं कि आपका एक्जेक्ट डिफरेंशेल जो है विकोज एंट्रूपी का exact quantity है सो सदीवाइड बैटा है यहां से आप क्या कहा इसकते हूं की के हमलें पता है कि आपका जो सीवी है व rash तरीके से यह की ज्रतास डिवाइड बाई डाटी और यहां से आप से मल्टिप्लाय कर verdict है तो यह आपका टी डाल्टाइस जो है वो तो कुछ इस तरीके से होता था का कि तो एडैपिंग्प आपके से एक फट गालनी की खेशिए टीरा फोल्यून्सथ यह आपका सैना रॉप inherently आपर तो हम कह सकते हैं कि ds will be equal to cv divided by t into dt plus plus आपका यहां से देखे यहां पर आया हमारा delta s divided by delta v और यहां पर temperature constant है और यहां पर अगर हम इस equation को check करें तो यह एक direct measurable quantity नहीं है because entropy हमें यहां पर चाहिए यह direct measurable quantity नहीं है तो हमें क्या करना पड़ेगा इसको direct measurable quantity में change गरना पड़ेगा so आपका जो delta s divided by delta v at constant temperature वो किसके इकुल होगा यहां से देखे s v t variable रहे कुन सा गया आपका p it means delta p divided by delta यहां पर t आएगा आपकी बार और volume यहां है तो आपकी बार volume यहां आएगा यह याद रखने का तरीका है अब negative sign किस तरीके से याद रखते हैं कि t और v जो है एक साथ आते हैं तब आपका negative होगा बट यहां पर एक साथ नहीं रहें दोनों अलग लगा रहें तो यह आपका relation है तो यहां से अगर आप compare करो तो यहां से आप value पुट कर सकते हो किस तरीके से कि ds will be equal to cv divided by t अब इसको multiply भी कर देते हैं दोनों साइड किस से t से because t delta equation चाहिए ना में तो यह आपका t ds is equal to cv dt plus यहां पर आपका क्या जाता है देखिए delta p divided by delta t at constant volume और यहां पर आपका t और डीवी ओके अब इस equation को अगर हम significant form में change करना चाहते हैं जिसका physical meaning हो तो इसको हम कुछ इस तरीके से कर सकते हैं कि suppose आपका जो pressure जो है है वह आपका एक कुछ इस तरीके से है कि p is equal to p of temperature volume पर depend करता है यह हम पहले भी कर जोगे हैं वैसे temperature आपका t और वी का suppose एक function है यहां से आप क्या कह सकते हो कि exact differential है डेल्टा पी वो किसके को लोजेगा डेल्टा पी डिवाइड़ बाइड़ डेल्टा टी एक constant volume प्लेस यहां पर आपका डी टी भी आता है dt plus deelta p divided by delta T आझ एक डेल्टा वी ड्लैक्ड टे-वी AT constant temperature और इहां पर आपका क्या आता है डी ओके सो हम अजूम करते हैं कि आपका dp is equal to 0 है इत मींस आपका पी जो है वो एक constant quantity है तेन हम क्या कह सकते हैं कि आपका यह जो relation है कुछ इस तरीके से आजाएगा कि डेल्टा पी डिवाइड़ बाइड डेल्टा वी यहां पर आपका वोल्यूम कॉंस्टन है इंटू डी टी प्लस डेल्टा पी डिवाइड़ बाइड डेल्टा वी इंटू डी वी इस इक्वल टू जीरो आजाता है कि यहां से अगर हम चेक करें तो हम कुछ इस तरीके से खह सकते हैं कि जो डेल्टा पी डिवाइड़ बाइड़ डेल्टा टी है यहां पर आपका डेल्टा पी डिवाइड़ डेल्टा टी आना जीए ना हां तो आपका डेल्टा पी डिवाइड़ डेल्टा टी जो है एड कॉ और यहां पर constant temperature है और V को divide करोगे T side means यह आपका delta V divided by delta T है और हम assume करके चलने कि आपका pressure जो है starting से constant है तो यह जो हमने यहां पर जो भी discuss किया यह जो part है यह सिर्फ relation find out करने के लिए था कि delta P divided by delta T जो है at constant volume उसका you can say physical meaning हो as quantity से तो वो relation कैसे find out करें okay so अब यहां से इसका value put करते हैं तो हमें मिलता है कि T delta S will be equal to okay अगर देखो आप तो यह जो equation है यही आपकी T delta S equation होती है यह है यह आपका क्या है first T delta S equation यह वैसे first T delta S equation है बट अब हम इस first T delta S equation को क्या कर रहे है एक physical meaning अगर एक ऐसी quantity का हो उस term में हम इसको change कर रहे है इसका value put करेंगे तो minus of T okay into delta P इसका value put करेंगे है से delta P divided by delta V at constant temperature into delta V divided by delta T at constant pressure ठीक है into DV okay एक हमें पता था कि जो यहां पर यह relation है कि E T जो है isothermal process में elasticity elasticity को हम किस तरीके से represent करते थे कि आपका उसके अंदर force per unit area कितना है या फिर बोल सकते हो pressure कितना है और वहां पर जो error है कितना आ रहा है तो delta V divided by V यह relation अब यहां पर एक important point है कि pressure और volume का जो variation है वो कुछ इस तरीके से होता है कि यह quantity आपके negative निकल के आती है तो हम क्या करतेते हैं इसके अंदर पहले ही negative sign यहां पर बाहर लगा देते हैं पहले ही और temperature यहां पर constant रखते हैं तो यह जो quantity है यह आपकी isothermal elasticity होती है इसको हम किस तरीके से represent कर सकते हैं यहां पर अगर चेक करें तो इसको negative V delta P divided by delta V at constant temperature यह हमारे पास एक relation है दूसरा relation अगर चेक करें कि alpha जो है यह तो आपका क्या यह इसको अगर लिखना चाहूं यह आपका है आइसो थर्मल पहले भी इसको discuss कर चाहूंगे यह आपका वोल्यूम एक्स्पेंसिविटी है एट पी कॉंस्टेंट यह फिर बोल सकते हो आइसो बैरिक प्रोसेस में alpha जो है उसका value होता है कि आपका वोल्यूम एरर जो है यह फिर बोल सकते हो कि fraction जो है delta V divided by V वह आपका इस तरीके से चेंज हो रहा है at constant pressure यहां से अगर आप चेकर हो तो वोल्यूम को बाहर निकालेंगे तो यह relation कुछ इस तरीके से हो जाता है delta V divided by delta T at constant pressure अगर इस relation को इस relation को चेक करें तो यह relation हमारे पास आजाता है यहां पर आपका इस तरीके से चेंज होती है cvdt और यहां पर देखें नेगेटिव सायं यहां है तो नेगेटिव नेगेटिव आपका प्लस हो जाता है यहां पर temperature है यहां पर वोल्यूम इसका वोल्यूम से cancel out हो जाएगा तो हम directly कह सकते हैं कि डेल्टा यहां पर आपका जो है relation e t से multiply करते हैं e t into alpha into d so यह जो है यह आपका first t delta s equation आ जाता है with a physical meaning जब आपको जो आपको isothermal elasticity है वो अगर पता हो अब कुछ इस तरीके से भी इसको लिख सकते हो कि आपका जो e t है वो आपका one divided by beta t यह होता है beta t जो है वो आइसो थर्मल expensive होती है यह elasticity है यह expensive है तो दोनों में फर्क होता है यह relation भी हमें एक पता है तो वैसे भी आप इसके अंदर value पूट कर सकते हैं okay so यह जो है यह आपका first t delta s equation जो है वो हमने आपर discuss किया आपके अब हम जो second t delta s equation है उसको derive करते हैं सेकिंड की डीएस इक्वेशन हम entropy को पिछली बार किस टाम में लेके चले ते टेंपरेचर वोल्यूम की टाम में लेके चलते हैं okay so हम कह सकते हैं कि exact differential कुछ इस तरीके से हुगा कि delta s divided by delta t at constant pressure into dt plus delta s divided by delta p at constant t into dp okay हमें पता है कि delta s divided by delta t okay अगर आप इसको temperature से multiply कर देते हो constant pressure पर यह आपका हो जाता t delta s is equal to delta q और divided by delta t at constant pressure यह आपका हो जाता है cp so ds is will be equal to यह फिर बोल सकते हो कि t delta s equal to temperature से multiply करोगे तो यह equation कुछ इस तरीके से आजाता है कि cp dt plus temperature से multiply किया है okay so delta s divided by delta p t okay यह relation हमारे पास है okay और यहां से हम क्या कह सकते हैं कि अगर यह quantity check करें तो यह direct measurable quantity नहीं है तो हम इसको direct measurable quantity में change करना पड़ेगा है तो हम क्या कह सकते हैं कि यहां पर देखिए s भी है pb है और टी बी है बट वोल्यूम नहीं है तो हम क्या कह सकते हैं कि delta v divided by delta यहां पर जाकिजिए p यहां पर आचुक है बड़ temperature की बार आएगा is equal to constant किस पर होगा प्रैशर पर होगा वह किसके को लोगा delta s divided by delta यहां पर चेक किजिए हमने negative sign के लिए चेक किया था कि temperature और वोल्यूम एक साथ अगरा जाते हैं then negative sign आपका जरूर आएगा it means यह आपका negative sign भी यहां पर आ रहा है ओके अब यहां पर क्या कह सकते हैं कि tds will be equal to cp dt अब यहां पर negative sign आएगा इसको कह सकते हैं कि delta v divided by delta t at constant pressure और यहां पर आपका क्या जाता है टी भी आ जाता है temperature से multiply into dp ओके अब इसको कुछ significant form में चेंज करते हैं यह तो वैसे आपका आपका जाता है सेकिंड टी डेल्टा सेक्वेशन है ना सेकिंड टी डेल्टा सेक्वेशन बट इसको significant form में चेंज कर रहेंगे तो हमें पता है कि आपका जो alpha है alpha हमने चेक क्या क्या था कि alpha is equal to कि volume fraction कि तरीके से change होता है या फिर बोल सकते हो कि one divided by v डेल्टा v divided by डेल्टा T at constant pressure ओके यह आपका किसके एकवल आया था alpha के एकवल ओके सो हम क्या कह सकते हैं कि tds will be equal to cp dt यहां पर negative sign आएगा आपकी बार temperature है into volume से हमें multiply करना पड़ेगा है volume into alpha into आपका डीपी सो यह जो है यह significant form में आपका जो second टी डेल्टा सेक्वेशन है वह हमारा chain हो जाते हैं अब हम आपका जो third टी डेल्टा सेक्वेशन है उसको डिराइव करते हैं हमें पता है कि आपका जो entropy है कि बार किसका function होगा entropy आपका pressure और volume का function होगा हम कहके सकते हैं कि ds will be equal to delta s divided by delta p at constant volume into dp plus delta s divided by delta v at constant pressure into dp अब आप इस relation को check करो तो यह दोनों quantity है आपकी miserable quantity नहीं है तो आप कुछ इस तरीके से भी इसको change कर सकते हो कि अगर temperature में change करो तो डेल्टा टी डिवाइड़ बाइड़ डेल्टा वी और similarly इसको डेल्टा इसका कोई meaning नहीं कह सकते हैं हम यहां से ओके सो हम क्या करते हैं इसको कुछ इस तरीके से चेक करेंगे कि हमें पता है कि आपका डेल्टा स्टिवाइड़ डेल्टा टी आपका वोल्यूम पर क्या होता है सीवी उसी तरीके से डेल्टा डेल्टा वी पी आपका इसको कुछ तरीके से क्यार्चा करते हैं डेल्टा डिवाइडी डैयल्टा टी एक फिक्सलिंद गॉल्यूम और डेल्टा टी डिवादेर बाई डेल्टा टी एक कुछ वग्लीूम सो यह मेसरेबल कॉन्सटी है यह आपका cv हो जाता है और into dp plus आपका delta s divided by delta t at constant pressure temperature के साथ multiply किया आपने और delta t divided by delta v at constant pressure यह आपका point हो जाता है है आपकर यह जो equation है यह कुछ इस तरीके से change हो जाएगी किस तरीके से कि tds will be equal to यहाँ पर यह आपका cv हो जाता है और delta t divided by delta p at constant volume into dp plus similarly यह आपका cp हो जाता है cp delta t divided by delta v और p और यहाँ बराब का यह dp so यह जो है यह एक ऐसी टॉंस में आ जाता है जो physically measurable quantity है cp cv और यह जो relation है यह आप चेक करी सकते हो किसके help से जब आपको जो relation है equation of state वो अगर पता हो okay so यह जो आपकी तीनो t delta s equation है वो आपकी complete हो जाती है तीनो equations को हमने हाँ पर derive किये अब यह जो t delta s equations है तीनों इनके help से आगर आप चेक करो तो आप entropy change भी find out कर सकते हो तो ds will be equal to किसी भी relation से check कर सकते हो तो यहाँ पर हमें क्या मिलेगा cv divided by t और delta t divided by delta p okay third relation को अगर हम चेक करें तो dp यह आपको integral करना है यहाँ पर okay cv consonant है t और यहाँ पर delta t divided by delta p find out कर लो जब आपका equation of state अगर दिया गया for example आपका ideal gas है तो pv is equal to nrt real gas है तो आपका p minus a divided by v square और v minus b is equal to rt कुछ इस तरीके से कर सकते हो okay so जो आपको equation of state है उसी से value put करने है और जो भी relation आएगा वो आप क्या है यहाँ पर आपका cp divided by t और delta t divided by delta v okay so कुछ नहीं आपको सिर्फ integral करना है दोनों साइड आप values find out कर सकते हो तो किसी भी problem के लिए पहला बात वाता है कि आप entropy change find out कर सकते हो दूसरा आता है कि t delta s है वो आपका delta q होता है so delta q find out कर सकते हो कि कितना heat exchange होगा अगर आपको क्या करना है सिर्फ दोनों साइड क्या करना है integral करना है इस relation का देन आपको क्या मिल जाएगा delta q मिल जाएगा यहां से delta s मिल जाएगा तो direct measurable quantities की health से आप जो entropy change है और heat exchange दोनों quantity आप find out कर सकते होगा झाल झाल